Welcome है आपका अपने accountant dost के चैनल पर, जहां आपको प्रोफेशनल अकाउंटेंट बनाया जाता है। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, मेरी इंस्टाग्राम आईडी है accountant dost, यहां पर भी मैं यूज़फुल इंफॉर्मेशन शेयर करता हूं। शुरू करते हैं आज का वीडियो जो है chapter 8, benefit of basic concept, basic concept के लाभ। चैप्टर फर्स्ट से लेकर चैप्टर 7 तक आपने अकाउंटिंग के Basic Concept को सीख लिया है और चैप्टर 9 से आप टैली सॉफ्टवेयर को सीखोगे। अब आपका जानना जरूरी है कि जो आपने Basic Concept को सीखा है वह कैसे आपको हेल्प करेंगे अकाउंटिंग की करियर में और आगे कोर्स को समझने में, क्योंकि जितना जरूरी Basic Concept को सीखना है उतना ही जरूरी ये जानना है कि ये कैसे हेल्प करेंगे अकाउंटिंग करियर में और आगे कोर्स को समझने में। तभी आप Basic Concept के इम्पोर्टेंट को अच्छे से समझ पाओगे। और मेरा chapter 8 बनाने का मकसद भी यही है। शुरू करते हैं आज का टॉपिक जो है benefit of basic concept, basic concept के लाभ। सबसे पहले ये समझते हैं कि टैली सॉफ्टवेयर में अकाउंटिंग का काम कैसे होता है, एंट्री कैसे की जाती है। पहला, सबसे पहले बिजनेस में ट्रांजैक्शन होता है, जैसे व्यापारी ने 10,000 माल परचेज कर लिया है। अब व्यापारी ने 10,000 का बिल अकाउंटेंट को दे दिया टैली सॉफ्टवेयर में 10,000 परचेज का रिकॉर्ड रखने के लिए। अब अकाउंटेंट को इस बिल का रिकॉर्ड रखने के लिए इस बिल का नेचर पहचानना जरूरी है और इस बिल का नेचर है एक्सपेंसेस। नेचर पहचानने के बाद अब अकाउंटेंट को ये जानना जरूरी है कि इस बिल का कौन से वाउचर में एंट्री होगी और इस बिल की एंट्री परचेस वाउचर में होगी। फोर्थ, वाउचर पहचानने के बाद अकाउंटेंट को ये जानना जरूरी है कि इस बिल के लिए कौन सा लेजर बनेगा और उस लेजर को कौन से ग्रुप में डालना होगा। फिफ्थ, और आखिरी में ये पहचानना जरूरी है कि किसको डेबिट करना है और किसको क्रेडिट करना है। अब आपने ये समझ लिया है कि एक अकाउंटेंट को टैली सॉफ्टवेयर में एंट्री करने के लिए कौन-कौन सी बेसिक चीज़ें आनी चाहिए। और अब देखते हैं कि अभी तक आपने क्या-क्या सीखा है। चैप्टर फर्स्ट में आपने सीखा कि टैली क्या होता है और टैली सॉफ्टवेयर का काम क्या होता है। चैप्टर सेकंड में आपने सीखा कि एक अकाउंटेंट को टैली सॉफ्टवेयर की ज़रूरत क्यों होती है। चैप्टर थर्ड में आपने सीखा कि वाउचर क्या होता है। चैप्टर फोर्थ में आपने सीखा कि लेजर क्या होता है और ग्रुप क्या होता है। चैप्टर फिफ्थ में आपने सीखा कि टैली सॉफ्टवेयर के सभी लेजर और ग्रुप को। चैप्टर सिक्स्थ में आपने सीखा कि नेचर ऑफ अकाउंटिंग ग्रुप। और चैप्टर सेवन्थ में आपने सीखा कि golden rule of accounting, debit and credit. तो आपने देखा कि एक अकाउंटेंट को एंट्री करने के लिए जो जो Basic Concept सीखने की ज़रूरत होती है वह आपने सीख लिया है। अब आप तैयार हो टैली सॉफ्टवेयर को सीखने के लिए। अब आप इजीली इस कोर्स को सीख सकते हो। और अभी तक आपने Basic Concept के सभी वीडियो को नहीं देखा है तो पहले उन्हें देखिए, फिर इस कोर्स में आगे बढ़िए। यदि आपने accountant dost के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन दबा दें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। बस 10 सेकंड का काम है और ये फ्री भी है। मिलते हैं आपसे Tally with GST course के चैप्टर 9 में, जो है how to create, alter and delete company in Tally software. Tally software में कंपनी को क्रिएट, अल्टर और डिलीट कैसे किया जाता है।